नमस्कर दोस्तों, आज मैं आपको हुंपैथिक दवा अलफा लफा मदर टिंचर के बारे में बताऊंगा कि किनकिन बीमारियों में इसका यूज होता है और इसको लेने का तरीका क्या है मैं डॉक्टर विनायक हूशन, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे अलफा लफा को हम हूँपैथि में हेल टॉनिक के रूप में भी जानते हैं यह दवा उत्तको का अच्छाए होने पर उनका फिर से निर्मार करती है, मसल्स को बढ़ाती है तता वजन को बढ़ाने में कारगर है तो जो भी ब्यक्ति दुबले पतले हैं या जो वाडिंग विल्डिंग करते हैं जिन्हें अपना मसल्स बनाना हो वो अलफा लफा मर्दर टिंचर को 20-20 बूंद आधे कप पानी में मिला के 3 बार पियेंगे तो उनका वजन बहुत तेजी से बढ़ेगा और मसल्स भी या दवा सरीर में खून की कमी एउन खून की कमी से आई दुरबलता कमजोरी एउन सुस्ती में बहुत ही उपयोगी है ऐसे व्यक्तियों के अलफा लफा क्यूंकि 20-20 बूंद आधे कप पानी में मिला कर 3 बार देने से बहुत ही जल्दी उनकी कमजोरी दूर हो जाती है तत बहरा पीला पड़ जाता है शरीर हमेशा सुस्त पड़ा रहता है तो ऐसे व्यक्तियों को इस दवा की 20-20 बूंद आधे कप पानी में मिला के 3 बार देनी चाहिए जिन भी लोगों को सारीरिक आधे कप पानी में मिला के 3 बार लेंगे तो वो सारीरिक आउन मानसिक रुख से अपने आपको बहुत ही जल्दी फिट महसूस करेंगे यह दवा डाइजेशन को ठीक करती है तथा भूग को बढ़ाती है डिलिवरी यानि प्रसों के बाद महिलाओं में तूद की क्वांटिटी आउन क्वालिटी को बढ़ाने की य जरूर देनी चाहिए इसे देने से महिलाओं में दूद की क्वालिटी एउन क्वांटिटी दोनों बढ़ जाती है इसके साथ ही साथ प्रसों के बाद यानि डिलिवरी के बाद आई कमजोरी भी बहुत तेजी से दूर हो जाती है यह दवा डियाविटिक से होने वाले बहुत तेजी से घट रहा हो यह जिनको कमजोरी रहती हो उनको इस दवा की यानि अलफा लफा क्यों की पंदरा पंदरा बूंद आधे कपानी में मिला के तीन बार जरूर लेनी चाहिए इससे उनका फैट लॉस रुप जाएगा मसल्स बनेगा एवं कमजोरी भी बहुत ज जानकारी पसंद आई होगी अगर पसंद आई है तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बिल आइकन को प्रेस करिए मिलते हैं फिर अगली बार नए वीडियो के साथ नमस्कार